नमस्कार मैं हूँ पुझा चौधरी और आप देख रहे हैं चम्नियूस आइए नजर डालते हैं आज की खास ख़वर पर PMC बैंक घोटाला मामले में प्रवर्तन निर्देसाले ने हाले में शिवसेना सांस संजयराउत की पतनी को समन किया था संजयराउत की पतनी वर्षा पर बैंक से कुछ लोन लेने का आरोब था लेकिन अब दावा किया गया है कि जो 55 लाख उन्होंने लिये थे वो अब वापस लोटा दिये हैं इसी मुद्दे को लेकर BJP नेता किरिट सुमया ने वार किया है BJP नेता किरिट सुमया ने आज एक ट्विट किया जिसमें उन्होंने लिखा कि संजयराउत अब कहते हैं कि उनकी पतनी ने पूरा पैसा लोटा दिया है हिसाब तो देना ही होगा बिजेपी नेता किरिट सुमया ने आगे लिखा कि आखिर में संजे राउत साहब को पैसा वापस करना ही पड़ा लेकिन हिसाब भी देना ही पड़ेगा गौर तलब है कि ये पूरा मामला PMC बैंक घोटाले से जुड़ा है आरोप है कि इस मामले में प्रवीन राउत नाम के एक अन्यारोपी की पत्नी के साथ वर्षा राउत का 50 लाख रुपे का लेंदेन हुआ है वर्शाराउत को उसी लेंदेन के समबंध में बुलाया गया था हाला कि वर्शाराउत की ओर से दावा किया गया कि इसे संपत्ती की खरीद के लिए उधार लिया गया है इडी ने PMC Bank घोटाला मामले में जाच में शामिल होने के लिए संजर राउत के पत्नी वर्षा को समन जारी किया था इस मसले पर संजर राउत के ओर से भी लगातार BJP और केंदर सरकार पर निशाना साधा जा रहा था संजर राउत ने अपने ही अंदाज में कई बार सोसल मेडिया पर लिखा कि आज देखें किस में कितना है तब तो ये थे आज का मारी खास खबर इसी परकार की खबरों में बने रहने के लिए देखते रहे हैं चम्योंदे